इस वक्त madhya pradesh में एक ही नारा खूब गूंज रहा है, वो है अब राज करो शिवराज। shivraj singh chouhan तेरह साल की उम्र में ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़ गए थे। कुछ सालों के बाद उन्होंने शादी नहीं करने की प्रतिज्ञा ली थी और अब अपने परिवार को शिवराज कहीं भी नहीं छोड़ते और उनका परिवार भी शिवराज को कहीं भी नहीं छोड़ता। तो चलिए आज आपको बताने जा रहे हैं आखिरकार कौन है वो शख्स जिसके साथ हमेशा रहते हुए शिवराज आज तक कोई बाजी हारे नहीं। तो चलिए बताते हैं आज आपको शिवराज सिंह चौहान और साधना चौहान की लव स्टोरी। शिवराज सिंह चौहान के छोटे भाई बहनों की शादी शुरू हो गई थी, सबकी एक एक करके शादी होने लगी। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में शिवराज विदिशा संसदीय क्षेत्र से पहली बार सांसद भी बने थे। इसके बाद उनकी बहन शादी के लिए शिवराज पर दबाव बनाने लगी। एक जमाना था शिवराज शादी नहीं करना चाहते थे। फिर जब वो साधना से मिले तो उन्हें देखा तो अपने उस प्रण को भूल ही गए कि उन्होंने आजीवन कभी शादी नहीं करने की कसम खाई थी। परिवार हालांकि उनके इस फैसले से कभी सहमत नहीं रहा। बार बार उनके ऊपर शादी करने का दबाव डाला जाता रहा, वो बराबर मना कर देते। कई बार ऐसा होता गया। फिर एक रिश्ता आया जिसने शिवराज सिंह चौहान की जिंदगी बदल दी, या फिर शिवराज सिंह चौहान की सोच। इस बार उनकी बहन ने उन पर दबाव डाला कि वो इस रिश्ते में कम से कम लड़की को देखेंगे तो जरूर देखेंगे और उसके बाद वो जाकर फैसला करेंगे कि शादी करनी है या नहीं। इस बार उन्हें लड़की देखनी ही थी। बहन की बात भाई को माननी पड़ी। इस बार उन्होंने उनकी बात सुनी। भोपाल के बरकतुल्ला यूनिवर्सिटी से दर्शन शास्त्र में एमए करने वाले शिवराज सादगी पसंद और बेहतर वक्ता रहे हैं। वो पिता और बहन के साथ लड़की देखने पहुंचे, करीब करीब बेमन से। उन्हें लगा था कि वो लड़की देखेंगे फिर शादी के लिए मना कर देंगे और वहां से चले जाएंगे। उनके कहने पर ही शिवराज पहली बार साधना सिंह से मिले। साधना सिंह महाराष्ट्र में गोंदिया की हैं। शिवराज पहली बार मिलते ही उन्हें अपना दिल दे बैठे। लड़की देखते ही उनका इरादा छूमंतर हो गया। साधना सिंह पहली ही नजर में उन्हें इतनी पसंद आ गई कि उन्होंने उन्हें वहीं पर बैठे-बैठे दिल दे दिया। हालांकि इस मुलाकात में वो कुछ असहज रहे, ज्यादातर चुप भी रहे, लेकिन ये जरूर महसूस किया कि इस लड़की से उन्हें दोबारा मिलना चाहिए। साधना के लिए उन्होंने शादी नहीं करने की अपनी प्रतिज्ञा तोड़ दी एक पल में। साधना भी शिवराज की सादगी पर इतनी मोहित हुई कि शादी के लिए हाँ कर दी। पहली बार मिलने के बाद शिवराज ने साधना को एक लव लेटर लिखा। इसमें उन्होंने कहा कि सार्वजनिक जीवन में होने के चलते वो परिवार को शायद पर्याप्त समय ना दे पाए। साधना को उनकी ये साफ गोई बहुत पसंद आई। इतना ही नहीं, दोनों ने शादी से पहले होली भी साथ मनाई। शिवराज और साधना की शादी 6 मई उन्नीस सौ बानवे को हुई। दोनों के दो बेटे हैं। शादी के इकतीस साल बाद भी दोनों एक दूसरे के प्यार में बंधे हुए दिखते हैं। शिवराज और साधना की शादी 6 मई उन्नीस को हुई। शादी के 31 साल बाद भी दोनों का प्यार जब जनता देखती है तो इनके प्यार की लगातार एक तरीके से उदाहरण देते हुए नजर आते हैं। शिव साधना की ये जोड़ी अब हिट है। साधना जीवन संगिनी के तौर पर हमेशा उनके साथ सक्रिय रहती हैं। उन्हें अपनी या फिर उनकी सियासी पारी और कामकाज के पीछे एक कुशल प्रबंधक और रणनीतिकार के तौर पर भी जाना जाता है। लेकिन शादी के 31 साल के बाद भी ये एक ऐसी प्रेम कहानी है जिसमें शादी के लिए लगातार इनकार करने वाला युवक आकर्षण में ऐसा बंधा कि उसे प्यार हो गया और फिर शादी की, अब सफल जीवन जी रहा है, लगातार हर बाजी जीत रहा है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।